पिताजी, मेरा रिपोर्ट कार्ड, मैं फिर से फेल हो गया।
की दुआएं लेती जा जा तुझको सुखी सन।
Hey guys, Divyansh and welcome back to another episode of Football Daily. और लगभग भाई दो तीन दिन के बाद फुटबॉल डेली हो रहा है, तो काफ़ी सारी बड़ी बड़ी अपडेट्स हैं हमारे पास। भाई सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं chelsea के बारे में। अब देखो mason mount के रिगार्डिंग तो हमने जो स्टोरी डेवलप करी है उसके रिगार्डिंग हमको ये तो समझ में आ रहा है कि अगर mason mount के फ्यूचर के रेफरेंस की बात करें तो भैया वो chelsea से ज़्यादा आर्सेनल, लिवरपूल या फिर bayern म्यूनिख में ज़्यादा एग्जिस्ट करता है। लेकिन हाल ही में अगर हम बात करें तो पिछले एक दो दिन में ये कंफर्म हुआ है कि mason mount और जो को ओनर है टॉड बोइली, उनके बीच में यहाँ पर एक वन टू वन कॉन्वर्जेशन हुई है जिसको प्रोडक्टिव और पॉजिटिव माना जा रहा है। और वहां पर एक बार फिर से बताया गया है कि भैया mason mount chelsea के फ्यूचर के लिए और chelsea के स्क्वाड में बहुत इंपॉर्टेंट है। हाउएवर इसमें यह अभी भी नहीं बताया गया कि भैया जो mason mount की सैलरी डिमांड है और जो उसका एक कहता है ना डाउट होता है कि भैया मेरे को कितना खिलाया जाएगा, कब खिलाया जाएगा, उसको एड्रेस किया गया है नहीं किया गया ये अभी भी कंफर्म नहीं है। तो फेवरेट है कि वो chelsea को लीव कर देगा, कर देना चाहिए मेरे ख्याल से। यस, I think Chelsea को भाई थोड़ा सा एफएफपी को ध्यान में रखते हुए निकाल देना चाहिए, जो कि क्योंकि chelsea के अकेडमी प्लेयर्स प्योर प्रॉफिट में आएंगे जो कि एफएफपी में काफ़ी मदद देंगे। इसी के साथ अगर बात करें यहाँ पर chelsea के मैनेजर को लेकर, तो भैया जिस तरीके से तख्ता पलट हुआ है यहाँ पर, nagelsmann तो अब डिस्कशन में ही नहीं है और यहाँ पर मॉरिशियो pochettino सिंगल कैंडिडेट हैं जो कि इस समय प्राइम, बिल्कुल प्राइम पॉसिबल प्रोबेबिलिटी लेके चल रहे हैं कि वो chelsea के नए मैनेजर बनने वाले हैं। और जो मंडे को टॉक्स हुई हैं उसके बाद ये कंफर्म होता हुआ दिख रहा है कि भैया इमिनेंट है कि यहाँ पर chelsea कभी भी अनाउंस कर सकती है कि यहाँ पर pochettino chelsea के नए मैनेजर हैं। वैसे भी मैंने हाल ही में जो I think last हमारा फुटबॉल डेली का एपिसोड है उसमें तुमको समझाया ही है कि किस तरीके से chelsea pochettino को ज़्यादा वैल्यूएबल मानती है in comparison to Julian Nagelsmann, चाहे उनके प्रीमियर लीग एक्सपीरियंस की बात करें साउथहैम्पटन में, उसके बाद स्पर्स में, उनके आउट ऑफ द उसकी बात करें जैसे एस्पेनियोल की बात करें या फिर इवन अगर हम बात करें यहाँ पर पेरिस सेंट जर्मैन की, तो अगर लियोनेल messi वाला मुद्दा हटा दो तो उनका psg वाला हिसाब सही रहता है। प्लेयर डेवलपमेंट, स्क्वाड मैनेजमेंट और फैन पॉपुलैरिटी के बेसिस पे pochettino काफ़ी सही टिक करेगा, ये chelsea का मानना है। और दूसरी चीज़ ये है कि pochettino का जो स्पर्स के साथ एक स्क्वाड बिल्डिंग है, एक प्रोजेक्ट बिल्डिंग है अराउंड द पाँच साल, वो chelsea को यहाँ पर चाहिए, क्योंकि टॉड बोली ये तो कंफर्म करते हैं कि भैया अब्रामोविच ऐसा एरा नहीं होगा रूथलेस जहां पर आप एक डेढ़ साल में सैक कर रहे हो, तो उसको एक लॉन्ग टर्म मैनेजर चाहिए। इमिनेंट है, अभी नहीं लेगा लेकिन जून में या जुलाई में वो टेक ओवर कर सकता है, अभी के लिए लैम्पार्ड ही बना रहेगा। Do let me know आपके हिसाब से मॉरिशियो pochettino वाला जो डिसीजन है वो chelsea का कितना सही है। अच्छा, pochettino ले भी इसलिए सकता है क्योंकि अब उसको ये भी समझ में आ रहा है कि रियल मैड्रिड एंसेलोटी को सैक करने के मूड में है नहीं, चाहे इवन इफ अगर वो लाइक कोपा डेल रे जीते या फिर चैंपियन लीग जीते या ना जीते, अब ऑफकोर्स दोनों जिस फैशन में अगर वो हार जाए इफ, वो एक अपने आप में बड़ा सवाल हो सकता है क्योंकि फिर हमारे पास nagelsmann भी होगा। लेकिन इसी के साथ अगर बात करते हैं अब घर घर डॉक्टर डॉक्टर खेलो, तो सी अंडरस्टैंड दिस, tottenham ने एंटोनियो कॉन्टे को सैक करा क्योंकि एंटोनियो कॉन्टे ने, पहली बात तो देखो मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं पूरी तरीके से प्रो एंटोनियो कॉन्टे हूँ, लेकिन एंटोनियो कॉन्टे ने अपने एक बहुत ही blastering you know Cristiano like sexy type उस इंटरव्यू में उसने ये चीज़ कहा कि tottenham के जो प्लेयर्स हैं उनको बचाया जाता है, प्लेयर्स को बचाने के चक्कर में यहाँ पर मैनेजर्स की बलि चढ़ाई जाती है। ठीक है, तो अल्टीमेटली जब ऐसे कोई मैनेजर कंप्लेन करता है तो क्या करना है, मैनेजर सैक कर दिया। अब जब मैनेजर सैक कर दिया तो ये लेके आए स्टेलिनी, और स्टेलिनी को असिस्टेंट, स्टेलिनी को यहाँ पर इंटरिम मैनेजर बनाने के साथ ही यहाँ पर ये ब्राइटन से जीत गए बहुत ही कंट्रोवर्शियल स्टाइल में, एवर्टन से ड्रॉ करा, साउथहैम्पटन से ड्रॉ करा, उसके बाद आई थिंक बर्नमथ से हार गए, जीते एक ही गेम है, बाकी सारे हार गए पांच छह गेम्स में। और उसके बाद जिस तरीके से न्यूकासल ने छह एक से इनको पेला है, उसके बाद अब खबर पता चल रही है कि भैया स्टेलिनी जो कि इंटरिम मैनेजर था उसको भी सैक कर दिया, मतलब मेन मैनेजर को सैक करा, इंटरिम को लाया गया, फिर इंटरिम को सैक कर दिया। और अब ये अपने, मतलब मेरे को लगता है कि रायन मेसन का पूरा करियर ही इंटरिम बेसिस पे है, रायन मेसन कभी परमानेंट मैनेजर जॉब लेगा ही नहीं। अच्छा पता है ये पर्टिकुलरली इतनी इरिटेटिंग इसलिए लगती है क्योंकि अभी भी tottenham में चीज वही है, लाइक प्लेयर्स को इतना ज़्यादा प्रोटेक्ट किया जा रहा है कि उसकी कोई हद नहीं है, और मैनेजर्स को तो ऐसे बदला जा रहा है जैसे मैं अपना कच्छा बदल रहा हूँ, मतलब इतने हर दिन के बेसिस पे। और अभी भी डैनियल लेवी के जितने ही कमेंट्स पढ़ लो तो कोई ऐसा हिसाब लग नहीं रहा कि tottenham कोई अपना जो नेक्स्ट मैनेजरियल अपॉइंटमेंट लेगी, ना ही उनके पास एक अच्छा प्रोजेक्ट है, ना ही एडवर्टीजमेंट के बेसिस पे कि भाई मैनेजर के सामने ये अपना भी तो रखेंगे कि भैया देखो हम तुम्हें ये दे सकते हैं, वो भी गुड़ गोबर ही है भाई, बिल्कुल ही गोबर है। खैर इसी के साथ लुकस मोरा की अगर हम बात करें तो भैया ये कंफर्म हो गया कि लुकस मोरा tottenham स्पर्स छोड़ने वाले हैं इस समर ट्रांसफर विंडो में एज अ फ्री एजेंट, लेकिन ये कंफर्म नहीं है कि भैया वो कौन से क्लब को ज्वाइन करेंगे। एक्चुअली पता क्या है कि हैरी केन और ह्यूंगमिन सॉन के अलावा एक्चुअली में कंसिस्टेंटली परफॉर्म कोई कर ही नहीं पाया है इस स्पर्स में, और जिस तरीके से सड़ रहे हैं ना प्लेयर, लाइक कुलुसेव्स्की है, क्रिस्टियन रोमेरो है, वहां पर फिर आपका लाइक हैरी केन है, ह्यूंगमिन सॉन है, उसके बाद बेंटनकोर है, काफी बढ़िया बढ़िया प्लेयर है, होइबियर भी प्लेयर है, और इनको इनका मैक्सिमम पोटेंशियल निकालने वाला कोई है नहीं। बहुत जल्दी अगर ऐसे ही चलते ना, ना सारे डेली अली इधर से ही निकलेंगे। खैर इसी के साथ यार बात कर इसी के साथ बात करते हैं अब al nassr और क्रिस्टियानो ronaldo की। एक तो मेरे को समझ में नहीं आता है, साले दस दिन में खेलते हैं और जब भी खेलते हैं कहीं ना कहीं से बाहर हो ही जाते हैं। अबे ऐसे कितने कंपटीशन में खेल रहे हैं, King Fahd cup, King cup, King Queens cup, King of the tournament, Night of Champions, W W WrestleMania, कहाँ कहाँ खेल रहे हैं ये, और जहां जहां खेल रहे हैं वहां से बाहर क्यों होते हुए आ रहे हैं। क्रिस्टियानो ronaldo का नाम मिट्टी में मिला रखा है। अच्छा पिछले तीन गेम में ronaldo ने क्या al nassr ने भी गोल नहीं मारा। भाई मैंने कल मैंने al nassr का गेम देखा, फिर मैं पूछने लगा मैंने क्यों देखा, मैं क्यों देख रहा हूँ ये गेम। इनके सामने तुम अल फायदा, अल फायदा, अलवेद, टलवेद, अल, अल एल्कलाइन और उसके बाद अल हिलाल, अल फतेह है, नुसरा अल फतेह खान, तो ये कुछ कुछ भी कर लो भाई, सारे प्लेयर्स, सारी टीम इनके सामने प्राइम टिकी टाका खेलती है भाई, प्राइम टिकी टाका। इनको क्रॉस करने नहीं आते, इनको पासिंग करने नहीं आती, इनको ये नहीं पता क्रिस्टियानो Ronaldo खेल रहा है, इनको ये नहीं पता कि उसको 200 मिलियन मिल रहे हैं। देखो सबसे पहली बात तो क्रिस्टियानो Ronaldo वेकेशन पे है, ये बकचोदी यहाँ मत करा करो भाई, सीधी बात है, क्रिस्टियानो Ronaldo अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। लेकिन उससे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये al nassr पूरी टीम ही चूताड़ है, ना ही इन पे मैनेजर है, ना ही इन पे कोई प्रोजेक्ट विजन है, और असल में सारी चीज़ें वही आ जाती है कि क्रिस्टियानो Ronaldo पे ब्लेम जाने वाला है। Even if I am Cristiano Ronaldo die hard fan, मैं नहीं कह सकता क्योंकि भाई उसको 200 मिलियन मिल रहे हैं। अब उसमें स्पोर्टिंग रीजन बहुत कम प्रोपोर्शन रखता है, बट अगेन क्रिस्टियानो Ronaldo के आने के बाद al nassr में जो चीज़ें हो रही हैं that has to make sure Ronaldo को कि अगर उसका मैनेजमेंट पे है से तो भैया अगला अपॉइंटमेंट जो भी होगा मैनेजर का वो सोच समझ के होना चाहिए, क्योंकि अभी al nassr टट्टी से ना दो एक कदम आगे है और पीछे तो बिल्कुल भी नहीं है, बराबर पे ही है, उसके ऊपर ही है। खैर इसी के साथ अगर बात करें यहाँ पर psg की, तो भैया देखो यहाँ पर Mbappe, Messi और Neymar को लेके बहुत रूमर्स आ रहे हैं, बहुत स्पेकुलेशंस आ रही है, लेकिन एक स्पेकुलेशन जो कि पिछले दो तीन दिन में आई है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, और वो ये है कि सबसे पहले लेक्विप और फिर एल मुंडो ने, दोनों ने अपनी अलग अलग रिपोर्ट में एक ही चीज़ रिपोर्ट कर डाली कि भैया Mbappe Messi को रोक सकते हैं, और जब मैनेजमेंट बैठेगी तो तुमको पता है Mbappe का psg की टेबल पे काफ़ी अच्छा से होता है। अब वो बिहाइंड द सीन हो या फिर अंडर द टेबल हो, नहीं अंडर द टेबल कैसे होगा, चूसेगा थोड़ी। खैर Mbappe यहाँ पर ये चीज़ बता सकता है कि भैया Messi को जाने देना नहीं चाहिए, क्योंकि Messi का जो psg में अनफिनिश्ड बिजनेस है उसको ख़त्म करना चाहिए, और अभी भी Messi का जो प्योर पोटेंशियल है इन psg जर्सी वो हमने अनवील नहीं करा है। अब तुमको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि इवन if अगर ये ट्रू है, अगर एक बार को हम Barcelona का पूरा फैक्टर एलिमिनेट कर दें और कह दें कि हाँ Mbappe ये चीज़ कर सकता है क्योंकि Mbappe की सुन भी लेगी, इस बार शायद से ये चीज़ ना हो क्योंकि psg के खुद के हाथ बंधे हुए हैं। अब देखो Mbappe को जो पैसा दे दिया वो तो उसकी जेब मार के निकाल नहीं सकते, ठीक है, Neymar को जो पैसा दे दिया वो भी जेब मार के निकाल सकते, लेकिन ऐसे में जब आपके एफएफपी में लबड़े लगे हों तो लियोनेल Messi को जो आप देने वाले हो वहां तो हाथ रोक सकते हो, क्योंकि लियोनेल Messi का कॉन्ट्रैक्ट तो खत्म हो रहा है। अब इवन if यहाँ पर Lionel Messi definitely one of the greatest of all time है, लेकिन ये चीज़ तो कंफर्म है कि Messi को यहाँ पर ये नहीं रख सकते क्योंकि एफएफपी इनको अलाउ करता ही नहीं है। ये चीज़ तब तक नहीं हो सकती अब तक Neymar को सेल नहीं करेंगे, जिसके चांसेस बहुत कम है। ऐसे में Messi पे आप एफएफपी की सिचुएशन लगा दो और उसके बाद आप Barcelona का फैक्टर लगा दोगे तो समझ में आ जाएगा कि भैया Messi Barcelona ही जाएगा और सारी चीज़ें इधर ही इशारा करती हैं। खैर, इसके रिगार्डिंग एक अपडेट ये है कि भैया messi आने वाले टाइम में सर्जियो बुस्केट्स और जॉर्डी एल्बा के साथ एक डिनर भी करने वाला है। अब ये क्लब के पर्सपेक्टिव से इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर क्लब ये मानता है कि भैया सर्जियो बुस्केट्स और जॉर्डी एल्बा ये जब बैठेंगे तो कहीं ना कहीं लियोनल messi का जो अभी आने वाला डिसीजन है, फाइनल डिसीजन, उसके बारे में पता चल जाएगा। अब सर्जियो बुस्केट्स का तो ठीक है, लेकिन जॉर्डी एल्बा जिसके रिगार्डिंग ऑलरेडी हमको खबर सुनने को मिल रही है कि भैया उसको छोड़ के जाना नहीं है क्लब और क्लब उसको निकालने वाला है। I just hope कि भैया ये समझ जाए कि Barcelona की इज्जत बचानी है वहां पे टेबल पे, तो वहां कुछ ऊंच नीच नहीं बोलना है, ऊंच नीच का पापड़ा गधे ने मारा झापड़ा। खैर, इसी के साथ बात करें अब थोड़ी सी यहाँ पर bayern म्यूनिक की, तो भैया bayern म्यूनिक जस्ट अब देखो पहली दो चीजें, अब जो खबर इस समय फैल रही है जर्मन न्यूज़पेपर्स और मैगजीन में, उसमें क्वेश्चन मार्क है कि नहीं है, ये बहुत चीज डिटरमाइन करता है। क्योंकि अगर क्वेश्चन मार्क है तो ये सवाल पूछा जा रहा है कि अगर bayern म्यूनिक में tuchel ने बुंदेसलीगा भी बॉटल कर दिया तो भैया सैक करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और अगर क्वेश्चन मार्क नहीं है तो ये ओपिनियन पर तुम कैसे रिएक्ट करोगे। अब देखो अगर क्वेश्चन मार्क है तो पहली चीज तो इसका आंसर नहीं है, और अगर ये क्वेश्चन मार्क नहीं है यानी कि ये ओपिनियन है कि भैया ऐसे कर देना चाहिए, तो ये चूतिया ओपिनियन है। अब देखो जितना मेरे को लगता है कि अगर कोई मैनेजर इस पूरे top of course Bayern Munich जैसे पावर हाउस के में अगर एक कर दे कि पोकल से ही बाहर हो जाए, चैंपियंस लीग से ही बाहर हो जाए और यहाँ पर बुंदेसलीगा से भी बाहर हो जाए, मेंशनिंग कि यहाँ पर तीनों ही कंपटीशन में जो बाहर होने के प्राइम कैंडिडेट है वो यहाँ पर tuchel का गेम स्टाइल है कि उसने पुअरली मैनेज करा है। लेकिन यहाँ पर आपको ये समझना पड़ेगा कि tuchel को यहाँ पर इस उस फड्डे में डाला गया है। खैर इसका काउंटर ये भी हो सकता है कि tuchel को जब ये पता ही था तो tuchel ने माना ही क्यों कि मैं यहाँ पर bayern में इमीडिएटली आके ला सकता हूँ, क्योंकि देखो ये चीज़ तो तुमको ही माननी पड़ेगी कि इवन if अगर तुम मेरे को ये बताने वाले हो कि भैया tuchel जानता नहीं है इस क्लब को या tuchel इस स्क्वाड को जानता नहीं है इतनी जल्दी, तो आने की जरूरत क्या आती है। भाई pochettino भी तो आ सकता है, pochettino भी तो आ सकता है chelsea में, वो भी कहता है कि मैं दो दिन के अंदर रियल मैड्रिड को बाहर कर दूंगा चैंपियंस लीग से, but it is not possible. मतलब वो अलग बात है कि चौड़ है, लेकिन कहीं ना कहीं I think tuchel को इसका ब्लेम तो लेना पड़ेगा, लेकिन इतना ब्लेम नहीं लेना पड़ेगा कि आप सैक कर दोगे। इसका एक प्राइम रीजन मैं दे रहा हूं, क्योंकि अगर आपने tuchel को सैक करने की बात भी कर दी ना, तो जो प्राइम एम था आपका, ऑब्जेक्टिव था tuchel को लाने का, आप तो वहां तक पहुंचे भी नहीं, शायद से पहुंच गए, लेकिन नेक्स्ट मतलब पहुंच गए, क्योंकि I think bayern के ऑफिशियल ने कहा ना कि ट्रेबल जीतने के चांसेस हमारे tuchel से ज्यादा, तो आपको जो प्राइम ऑब्जेक्टिव था वो तोड़ गया। लेकिन अगर आप फ्यूचर की बात कर रहे हो तो फिर आप यहाँ पर खुद ही फेल हो जाओगे। अल्टीमेटली सारे जेनजी भोसड़ी का ये फर्क पड़ता है कि bayern म्यूनिक लिटरली हूतियों से चल रहा है भाई। bayern म्यूनिक वो ऊपर ऊपर से साफ करना पड़ेगा, लिटरली ऊपर से साफ करना पड़ेगा। और अभी ये चीज़ मैं इसलिए उठा रहा हूँ क्योंकि फॉर्मर प्लेयर ने जब से कहा है कि bayern सही में ऐसा कर सकती है कि वो tuchel की पोजीशन को वीक कर देगी, तो कर देगी या हो जाएगी या कुछ हो सकता है, ये अब अलग बात है। लेकिन ऐसी बात उठने भी लग गई डेढ़ महीने के अंदर, ये भी अपने आप में काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है।